हाय एवरीवन, आज हम बनाएँगे पत्ते गोभी से एकदम नई रेसिपी। तो ये रेसिपी आपने इससे पहले कभी भी नहीं बनाई होगी। इस तरह की सब्ज़ी पत्ते गोभी की बहुत ही इंस्टेंट बनेगा, बहुत ही यम्मी लगने वाला है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से हमारा पत्ते गोभी का सब्ज़ी जो है वो रेडी हुआ है। तो आइए इस रेसिपी को हम स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे मैंने लिया है छोटे साइज़ वाला आधा पत्ता गोभी और इनको हम कट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है। ये देखिए इस तरह से। अब हम एक बाउल ले लेंगे और इस बाउल में डाल देंगे सारे पत्ते गोभी को, जितने भी हमने कट किए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे आधा छोटा चम्मच नमक और आधा छोटा चम्मच हल्दी। तो जल्दी से हम नमक और हल्दी सबसे पहले ऐड कर देंगे, जिससे कि ये सॉफ्ट होगा थोड़ा। एक चम्मच मिर्ची पाउडर और साथ ही आधा चम्मच गरम मसाला। अब हम डाल रहे हैं इसमें बेसन। तो बेसन हम लगभग पाँच से छः चम्मच, बस इतना ही डालेंगे, भर के पाँच चम्मच या खाली खाली छः चम्मच। अब इसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे, चार पाँच चम्मच। और अब हम इनको मिक्स कर लेंगे। तो हाथ से ही मिक्स करना है, चम्मच से मत कीजिएगा, नहीं तो अच्छी तरह से मिक्स नहीं होगा। इसका जो भी नमक और बेसन वगैरह है वो हाथ से ही अच्छी तरह से मिक्स होता है। तो मैंने अच्छी तरह से यहाँ पे मिक्स कर लिया है हाथों से। पाँच मिनट के लिए ढक देंगे, जिससे कि ये सॉफ्ट हो जाएगा। अब यहाँ मसालों की तैयारी कर रहे हैं, उसके लिए लिया है मैंने नमक। तो ऑलरेडी हमने पत्ता गोभी में भी नमक डाला था, तो आधा ही चम्मच लिया है। और एक चम्मच लगभग हल्दी पाउडर, एक चम्मच मिर्ची पाउडर और एक चम्मच धनिया पाउडर। और साथ ही यहाँ पे आधा चम्मच गरम मसाला और थोड़ा सा लिया है गोल मिर्च पाउडर, वन फोर्थ चम्मच। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और मसालों को हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। तो जब तक हमारा पत्ता गोभी सॉफ्ट हो रहा है तब तक हम ये काम भी कर लेते हैं, सब कुछ हमारा रेडी हो जाएगा। तो सब्ज़ी हम फटाफट बना लेंगे। तो ये देखिए मसाला मिक्स हो चुका है और ये भी हमारा सॉफ्ट हो चुका है पत्ता गोभी। तो अब हम चलते हैं, पैन को गरम कर लेते हैं। दो चम्मच इसमें ऑयल डाल दिए। फ्लेम को हमने मीडियम रखा है।
और ऑयल को फैला लेते हैं। ऑयल जैसे ही गर्म होता है, अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने बेसन मिक्स करके रखे थे। सारे बेसन को एक साथ ही डाल देंगे पैन में। पैन थोड़ा चौड़ा रहेगा तो आपको बनाने में इजी रहेगा, नहीं तो कढ़ाई में बनाने से दो बार में ये प्रोसेस आपको करना पड़ेगा। तो इस तरह से हम सारे पत्ते गोभी को फैला लेंगे और थोड़ा सा इस तरह से राउंड में शेप दे देंगे, प्लेन कर लेंगे। इस टाइम हम फ्लेम को लो कर लेंगे क्योंकि थोड़ा टाइम लग जाता है इसको करने में, तो जले ना इसलिए। और इसको ढक के हम पकने देंगे। तो जो भी छः सात मिनट लगता है आराम से इसको पकने दीजिए। और ये देखिए मैंने हिला कर देख लिया है, ये अच्छी तरह से पक चुका है नीचे। अब हम इसको इस तरह से प्लेट रख के पलट लेंगे, जिससे कि ये प्लेट के ऊपर हमारा पूरा पत्ता गोभी का जो मिक्सचर था वो आ जाए। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरह से पका है। और सेम उसी पैन में हम ऑलरेडी यहाँ पे तेल है ही तो डालने की ज़रूरत नहीं है। उसी पैन में हम इस तरह से प्लेट की सहायता से धीरे धीरे करके पूरा पत्ता गोभी को जो हमने पकाया था दूसरे साइड भी पका लेंगे और वापस ढक के दूसरे साइड पकने देते हैं। और यहाँ पे मैं चेक कर लेती हूँ एक बार, तो अभी नहीं हुआ है तो थोड़ा और पकने देते हैं। और अब हमारा दूसरे साइड भी पत्ता गोभी का मिक्सचर जो हमने डाला था वो पक चुका है। तो इसको वापस हम प्लेट में इस तरह से निकाल लेते हैं। चम्मच वगैरह से मत निकालिएगा, नहीं तो टूट जाएगा, बड़ा है इसलिए इसी तरह से प्लेट का यूज़ कीजिएगा। और यहाँ पे देखिए एक साथ हमारा कितनी अच्छी तरह से पकोड़े के जैसा पत्ता गोभी का मिक्सचर रेडी हो गया। अब इसको पीसेस में कट कर लेते हैं, छोटे बड़े जो भी पीसेस आपको कट करने हो। और यहाँ पे चाकू थोड़ा तेज़ वाला यूज़ कीजिएगा जिससे कि ये इजली कट पाए, नहीं तो कैसा होता है पत्ता जो वो खिंचाता है, इसकी वजह से ये टूटने का चांस रहता है। थोड़ा बहुत टूट भी गया तो कोई बात नहीं, वैसे भी ग्रेवी में अच्छा ही लगेगा। तो यहाँ पे हमारे पीसेस जो है वो रेडी हो चुके हैं। अब हम वापस उसी पैन को गर्म कर लेते हैं और दो चम्मच फिर से तेल डालेंगे। और पैन जैसे ही गर्म होता है इसमें हम डाल देते हैं जीरा एक छोटा चम्मच। और जीरा का कलर जैसे ही चेंज होता है इसमें हम हींग डाल देंगे तीन चार चुटकी भर। और यहाँ पे मैंने लिया है अदरक लहसुन और हरी मिर्ची का पेस्ट कूट कर लिया है मैंने, तो एक चम्मच डाल दिए वो भी। और कलर चेंज होने तक पकाते हैं। उसके बाद प्याज डाल दिए इसमें।
अभी हम प्याज को भून लेते हैं। थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाता है और थोड़ा सा कलर चेंज हो जाता है, तब तक हम इसको भून लेते हैं। और अब हम ऐड करेंगे इसमें टोमेटो। तो टोमेटो को मैंने छोटे छोटे पीसेस में कट कर लिया है। एक टोमेटो लिया था मैंने बड़े साइज़ का और एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया था। तो इसको हम ढक के वापस लो फ्लेम पे सॉफ्ट होने तक पका लेते हैं। तो बीच बीच में इसी तरह से ढकते हुए चलाएंगे और तीन चार बार ये प्रोसेस करेंगे तो हमारा टोमेटो भी सॉफ्ट हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए थोड़ा सा सॉफ्ट हुआ है, अभी भी थोड़ा बाकी है सॉफ्ट होना। तो सॉफ्ट होने के बाद अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं मसाले जो हमने रेडी करके रखे थे। तो मसालों को हम इस तरह से डालेंगे ना तो जलने का चांस नहीं रहता है, तो इसलिए हमने गीला करके डाला था मसालों को। और जो भी कटोरी में लगा है वो ग्रेवी में हम यूज़ कर लेंगे, पानी उसमें ही डालकर डाल देंगे। और मसालों के साथ आप प्याज टोमेटो को फ्राई कर लेते हैं चार से पाँच मिनट लो फ्लेम पे। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है हमारी सब्ज़ी का, कितना शाइनिंग दिख रहा है। अब हमने मसालों की कटोरी में पानी डालकर ऐड कर दिया है चार पाँच मिनट के बाद। और अब इसको हम उबाल आने देते हैं। दो कटोरा हमने पानी डाल दिया है। और यहाँ पे हमारे करी में उबाल भी आ चुका है। गरम मसाला हमने ऑलरेडी ऐड कर रखा था, तो अब डायरेक्ट हम पीस ऐड कर रहे हैं इसमें। तो सारे पीसेस को हम एक एक करके डाल देते हैं ग्रेवी में और फ्लेम को मीडियम रखते हैं। और इतना पानी तो डालना ही पड़ेगा क्योंकि बेसन है पत्ता गोभी में, तो पानी सूखता है बेसन। तो यहाँ पे मैंने रस में डुबो दिया है और ढक्कन लगा के मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक इसको पकने देंगे। और बस सिर्फ तीन और चार मिनट, उसके बाद ये देखिए ये हमारा सब्ज़ी जो है वो बन के रेडी हो चुका है। तो अब हम गैस को ऑफ कर दिए। और यहाँ पे देखिए कितना अच्छा दिख रहा है हमारा सब्ज़ी, खाने में भी उतना ही टेस्टी है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए।